नमस्कार साथियों। साथियों, आज का टॉपिक जो है वो बेहद महत्वपूर्ण है और ये उन लोगों के लिए है कि देखिए, अगर आपका किसी प्रॉपर्टी पर प्रतिकूल कब्जा है और ख़ासकर कृषि ज़मीन पर, तो उसके आधार पर आप वाद कैसे ला सकते हैं और वो ज़मीन जो अपनी खतौनी जमाबंदी वगैरह में है वो नाम कैसे करवा सकते हैं, इस पर मैं पूरा कानून लाया हूँ और विस्तार से आपको समझाएँगे कि किस प्रकार से प्रॉपर्टी आपके कब्जे में है, वो आप अपने नाम कैसे करवा सकते हैं, अपने नाम के डॉक्यूमेंट्स कैसे बनवा सकते हैं। एक योजना और है वो उसके बारे में बताएँगे। और देखिए, कोई भी आपको बेहतर कानूनी सलाह लेनी है या आप आपको अपने डॉक्यूमेंट चेक करवाने हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जो लोग भाई कमेंट्स में कॉन्टैक्ट नंबर मांगते हैं तो वही कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिलेगा। देखिए, सबसे पहले साथियों आप समझने की कोशिश करिए कि प्रतिकूल कब्जा, ध्यान रखना, अवैध कब्जा में बहुत अंतर है कि अवैध कब्जा वाला तो कभी मालिक नहीं बन सकता। जैसे मान लीजिए आप मान लीजिए आप मेरी प्रॉपर्टी जो है गाटा संख्या 99 है, ठीक है, आप इतने भाग पर कब्जा किए हो, ठीक है, 48, तो भाई आपका 48 है, तो भाई इस पे 99 पे आप कभी कब्जा नहीं ले सकते हो, ठीक है, अगर अवैध कब्जा। अब ध्यान रहे, एक बंदा है, ठीक है, वो 99, 99 गाटा संख्या पे 13 14 15 साल से जो है वो प्रतिकूल कब्जा किए बिना किसी विवाद वगैरह के, ठीक है, प्रतिकूल कब्जा किए, तो ऐसी कंडीशन पे वो घोषणात्मक वाद ला सकता है और उसके बारे में कानून में भी प्रावधान किया गया है। देखिए, आपको यूट्यूब पर कई वीडियोस मिले होंगे कि भाई 12 साल वो मालिक, 12 साल मालिक, 12 साल कब्जा मालिक, ऐसे कई वीडियो देखे, लेकिन कानून कोई नहीं बताता भाई कहाँ लिखा है। चलिए मैं आपको बताता हूँ, और कोई भी बेहतर कंसल्टेशन कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा साथियों, ठीक है। आते हैं अपने टॉपिक पर, क्या कहता है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और कहूँगा साथियों, एक घरौनी योजना चलाई थी सरकार ने, घरौनी योजना, ठीक है। अगर जैसे मान लीजिए कोई गांव में आपका मकान है साथियों, तो ऐसी कंडीशन में क्या था, घरौनी योजना में क्या होता है कि ज़मीन जो आबादी की होती है वहाँ पर क्या होता है, मकानों में जो भी मान लीजिए गांव मकान है साथियों, तो उनका कोई डाटा नहीं होता है, ठीक है ना, उनका डाटा नहीं होता है, ठीक है, गाँव में जो भी, तो जो भी मान लीजिए मोदी सरकार जो थे, इसी सरकार में कानून लाया गया था, वही योजना चलाई गई थी कि घरौनी योजना हम चलाएंगे, जो भी लोग बाग हैं मतलब जिनके नाम प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है, जैसे मान लीजिए ए इस पे रह रहा है, गांव का रह रहा है, ठीक है, इसके दादा से चला रहा है, लेकिन इस डॉक्यूमेंट्स नहीं था, तो सरकार ने चलाई घरौनी योजना, और घरौनी योजना के तहत जो है ए को इस ज़मीन का डॉक्यूमेंट्स भी मिला, स्वामित्व, घरौनी स्वामित्व प्रमाण पत्र या घरौनी योजना से जो है वो आप जान सकते हैं, ठीक है। अब जो 144 जो है वो भी प्रावधान करती है, क्या प्रावधान करती है, देखिए, खातेदार द्वारा घोषणात्मक वाद। अब ये क्या है, यानी कि अपने अधिकारों की घोषणा। अब देखिए, जो कोई व्यक्ति किसी जोत या उसके भाग पर, देखिए मालिकाना के आधार पर नहीं, ऐसे ही लिखा गया, देखिए जो कोई व्यक्ति जो किसी जोत या उसके भाग पर यानी कृषि वगैरह भूमि पर चाहे अन्य रूप से या किसी अन्य व्यक्ति के साथ संयुक्त रूप से भूमिधर या आसामी होने का दावा करे कि हमें इस ज़मीन पर भाई काफ़ी दिनों से काबिज हूँ, तो ऐसी जोत या उसके भाग में अपने अधिकारों की घोषणा के लिए बात कर वाद ला सकता है कि भाई इस प्रॉपर्टी पर मेरा अधिकार है और घोषणात्मक वाद ला सकता है। ठीक है, अब देखिए घोषणात्मक वाद क्या होता है वो मैं आपको बताएँगे। तो इसमें जो है देखिए, यानी कि भाई ये ज़मीन में जोतता वो आ रहा हूँ, मेरे इस पे अधिकार है, घोषणात्मक वाद ला दोगे और वाद अगर मान लीजिए केस जीत जाते तो खतौनी वगैरह मान लीजिए भाई आपके अधिकारों की घोषणा कर दी जाएगी। घोषणात्मक वाद क्या होता है, आपने अपने अधिकारों की घोषणा, और एक बार अगर हो गई तो आपके खतौनी पे भी नाम दर्ज हो जाएगी ज़मीन, खतौनी जमाबंदी अधिकार अभिलेख खतियान फर्द जो भी बोलते हैं उस पर। ठीक है, अब ये क्या कहा गया है, देखिए किसी भूमिधर द्वारा उसकी ओर से संस्थित किया गया वाद, जो भी मान लीजिए वाद संस्थित किया संस्थित किया जा रहा है, कोर्ट में लाया जा रहा है, उसमें राज्य सरकार ग्राम पंचायत पक्षकार बना दो। देखिए इसमें क्या है भाई, राज्य सरकार और ग्राम पंचायत को तो नोटिस जाएगा, ग्राम पंचायत को नोटिस जाएगा, इसलिए कि भाई इसमें कई लोग ऐसा कर सकते हैं कि भाई ग्राम पंचायत की ज़मीन है उस पर भी मालिक भाई अधिकारों की घोषणा के लिए वाद ला सकते हैं। ठीक है ना। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जब ग्राम सभा के ऊपर जाएगा, ग्राम सभा के ऊपर, तो ग्राम सभा का जो भी मान लीजिए समिति है वो ऑब्जेक्शन कर देगी। राज्य सरकार के पास जाएगा तो उसके जो भी पैनल लॉयर है वो ऑब्जेक्शन कर देंगे कि महोदय ये इस पर घोषणात्मक वाद नहीं लाया जा सकता है। ठीक है, और जो है किसी आसामी द्वारा उसको संशोधित किया गया तो भूमि आवश्यक पक्षकार होगा। जैसे मान लीजिए प्रॉपर्टी है, इस पर बीस साल से कब्जा किए हो, ठीक है, ये बीस साल से कब्जा किए एक्स यानी कि मेरी प्रॉपर्टी है, तो एक्स को नोटिस जाएगा, यानी कि मुझे नोटिस आएगा। ठीक है, तो मुझे भाई नोटिस आएगा। और ये कहाँ चलता है, ये चलता है साथियों उप जिलाधिकारी सहायक कलेक्टर के यहाँ। ठीक है, तो काफ़ी रेगुलर सूट है, अपने अधिकारों के स्वामित्व जो भी मान लीजिए अपने अधिकारों की घोषणा करना एक रेगुलर सूट है, तो इसमें काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी समय बाद चलता है। और देखिए पुराने वकीलों ने जो भी मान लीजिए जानकार जो थे उन लोगों ने काफ़ी इसका फ़ायदा उठाया। पहले ये धारा जो है एक सौ चवालीस जी थी वो साथियों थी दो सौ उनतीस बी। ठीक है, एक चीज़ मैं आपको यहीं पे ऐड कर दूँ कि साथियों जिन लोगों का दाखिल खारिज नहीं होता है, ठीक है ना, जिन लोगों का दाखिल खारिज नहीं हुआ है, रजिस्ट्री करा चुके हैं, दाखिल खारिज नहीं हो रहा है, तहसीलदार ने कैंसिल कर दिया, तो वो भी दो सौ उनतीस बी में उस ज़मीन के जो है अधिकारों की घोषणा कर सकते हैं साथियों। ठीक है, और बाकी आपका कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल।